और मानिनी प्रधान मंत्री श्री नरेद्र मोधी का आई ए आर आए पूसा के इस में हॉल में आगमन हम मानिनी प्रधान मंत्री जी से अनुरोथ करते हैं कि कृपिया त्याक तपस्या परिश्रम की प्रतिमूर्ती नाना जी देश्मु तथा कारजेष्ट स्वतंत्रता सैनिक तथा जनक्रांती के बाहग लोक नायक जयप्रकाश नारायन को पुष्पांजली अर्पित करें मानिनी प्रधान मंत्री जी से हम अनुरोथ करते हैं कि को पुषपांजली अर्पित करें उनकी तस्वीर में करुणा में भेद भाव से रहे गाउं के दवे पिछडे लोगों के विकास को प्रतिबद महां सामाजिक निर्माता श्री नाना जी देशमुख की दूर द्रिष्टी सोच ने गाउं विकास को एक नया आयाम दिया माननी प्रधान मंत्री जी पुषपांजली अर्पित कर रहे हैं आज इस मौके पर हम जन्म शताब्दी भी मना रहे हैं नाना जी के जेपी के नाम से मश्रूर लोकुप्रियव श्री जैप्रकाश नारायन घर घर क्रांती का परयाय बन गय थे सत्याग्रह के रास्ते जनता का एक बहुत बड़ा संगठन करने वाले जैप्रकाश नारायन की आज जन्म जैनती है कुछ लोग थे कि वक्त के साचे में ढखल गए कुछ लोग थे कि वक्त के साचे में ढखल गए कुछ लोग थे कि वक्त के साचे बदल गए दोनों ही महान विभूतियों को देशवास्यों का शत शत प्रणाम आप कभी हम स्वागत करते हैं और अब हमारा आग्रा है ग्रामीन विकास पंचायती राज इस खान मंत्री श्री नरेंडरी सिंह तो मरसे की गृपया स्वागत संबोधन दे आज इस विसाल ग्रामीन समागों को संबोधित करने के लिए हम सबता मार्ग दर्शन करने के लिए हमारे मद्य उपस्थित इस देश के लोकप्रिय पर्धान मंत्री मानी सिरी नरेंडर्मोदी जी हमारे क्रेशी मंत्री मानी रादमोन सिंग जी क्रेशी एवं पंचाइदी राज मंत्री आदर्णी रूपाला साब ग्रामीड विकास के राज्य मंत्री आदर्णी रामकपाल सिंग जी और दीन द्याल सो संस्थान के शेर्मेन मानी स्री विरेंदर जी इस सभागार में उप और इस कारिक्टर में भाग लेने के लिए आए देश भर से पंचायती राज शेत्र के निर्वाचित जनप्रद्रिदिगर्ण, आज यीविका के शेत्र में काम करने वाली हमारी बेहने और अन्य उपस्थित महानुभाव। आज यह मेरा परमसोभाग है कि नाना जी की जन्म सदाबदी के समारोक का अफसर है और इस अफसर पर ग्रामेडश के सिल्पी भी उपस्थित हैं और ग्रामेडश की चिटा करने वाले हमारे माननी प्रधान मंद्री जी पे उपस्तित हैं मैं उपस्तित जन समू की ओर से माननी प्रधान मंद्री जी का हिर्दय से बहुत-बहुत स्वागत करता हूं बहुत-बहुत अविनदन करता हूं आज नाना जी देशमुख का जन्म दिन है नाना जी देशमुक ग्राम अथान के लिए समर्पित रहे उनका व्यक्तित और क्रत्यत dोनों ही पेड़ना इसपद रहा जब सारूरिक जीवन में उन्होंने काम किया राजनीती में काम किया तो भी बे पेड़ना के केंदर थे और जब राजनीती से सन्यास लेकर ग्राम विकास की द्रश्टी से जब वो ग्रामिड छितर में काम करने के लिए गए तो आज उनके समर्पन के जीवन तो धरन, छितर कूर, वीड और गॉंड़ा जैसी परियोजनाएं हम सब लोगों को द दिखाई देती हैं, आज बाबु जैप्रकास नारण जी का भी जन्म दिन है, देश इस बात का साक्षी है कि जब देश में भरष्टाचार चरम पर था, तो बाबु जैप्रकास नारण जी के नेतरत्यों में युबाओं का एक बड़ा आंदोलन हुआ, और उस समय यह कहा जाता था, कि अगर लोक तंत्र की रक्षा हुई है, तो उसमें बाबु जैप्रकास नारण जी के नेतरत्यों का बहुत बड़ी भूमिका है, आज ऐसे दोनों महापुर्शों का जन्म दिन है, मैं ग्रामेड दिकास मंत्राले के ओर से, मानि नाना जी देश मुख और लोक प्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं, और इश्वर से प्राठना करता हूं, कि हम को, हमारी सरकार को, उनके पत्पर चलने की सक्ति प्रदान करें, जिस से आने वाले कल में, या भारत प्रदान मंत्री नरेंद्र बोदी जी के नेतरत्तों में, एक नए भारत के रूप में हम सब लोग सहकार कर सकें, मानी प्रदान मंत्री जी, नाना जी देशमुक की जन्म सताब्दी के समारोग के इस समारोग को करने का अबसर आपने हमको प्रदान किया, इसके लिए गिनामिर विकास मंत्रा ले, निश्य दूप से आपका बहुत आभारी है, जब से आपने काम सरकार में समाला है, तब से लगातार ग्रामिर छेतर में गाओं के विकास, गरीब के विकास, किसान के उन्नती इसके लिए काम किये जा रहे हैं, मुझे ध्यान है, जब तेरवा वित्तायोग था, उस समय साथ हजार करोड़ रुपया, पंचायतों को पांच वर्सों में मिल यह आपका ही सस्वी नेतरतु था, जिसने यह तै किया कि चौदमे वित्तायोग का दो लाग दो सो बानवे हजार करोड़ रुपया ग्राम पंचायतों को विकास के लिए मिलेगा, मैं समझता हूँ ग्राम पंचायतों के जीवन में, यह बहुत बड़ा नेड़ें आपका ह जिसके कारण पूरे देश में अदो सरचना विक्सित हो रही है, ग्राम पंच शेतर में एक समय था जब पचास हजार करोड़ रुपया भारा सरकार खर्च करती थी, आज आपका ही सस्वी नेतरतु है, जिसने यह नेड़ने लिया कि ग्राम आगे बढ़ेगा, तो ही देश आगे बढ़ेगा, ग्राम की बुनियाद को मजबूत करना है, तो देश की बुनियाद मजबूत होगी, जो पचास हजार करोड़ रुपया खर्च होता था, आज हम एक लाग पांच हजार करोड़ रुपया गाओं के दिकास पर खर्च कर रहे हैं, मैं समस्ता हूंग, ये गाओं के जीवन में महत्वण निर्ड़ें आपका है और इससे बदलाव आ रहा है, पीम जेस्वाई, आवास योजना जैसी योजना है, जिनका लक्ष आपने निर्धारित किया, मुझे पहले भी विपक्ष में और राज्य सरकार में मंतरी रहने का अवसर मिला, मैं जानत हमारी आवाज को कोई सुनने वाला नहीं था, लेकि आप ने प्रधान मंतरी पद की सफ़त लेने के साथ ही यह प्रदिग्या की थी कि आपकी सरकार गाँ और गरीब के लिए समर्पित रहेगी, और इस कारण आपने प्रधान मंतरी आवास योजना बनाई, आपने प्यम ज प्रध्रतों में हुआ, उसी का परड़ाम है कि आप पंडित दीन द्याल उपाध्या राष्टी आजविका योजना के माध्यम से अगर पांच लाग बच्चों को प्रशिश्चित किया जाता है, तो दो लाग बावन हजार बच्चों को रोजगार मिल जाता है और अच्छ लाख लोग अपना स्वरोजगार इस्थापित करने में सफल होते हैं, पंडित दीन दाल उपाध्या जी कहा करते थे, एकांगी विचार से काम नहीं चलेगा, समगर विकास और समुच विकास की कलपना को साकार करने के लिए सरकारों को काम करना चाहिए, मैं समझता हूँ आपके नित्रक्तों में भारत की धर्ती पर आज में दिन आ गया है, जब ग्रामीन अदो सरचना के प्रियास हो रहे हैं, जब ग्रामीन में कोशल उन्नाइन के प्रियास हो रहे हैं, गाओं के गरीब आदमी को घर उपलब्द कराने का काम किया जा रहा है, हर घर में सोचाल में है कि आने वाले कल में आपकी योजनाओं के माध्यम से आपकी दूर दृष्टी के माध्यम से आपके नेतरतों में और आपके मारदर्सन में मिसर अंतियोदे के माध्यम से आने वाले कल में देश की पचास हजार से अधे ग्राम पंचायतों को गरीवी मुक्त करने का जो स अंकल को निश्यद रूप से हम पूरा करने में सफल होंगे आज मैं इस अवसर पर उपस्तित सभी महानुभावों की ओर से आपका हिर्दय से बहुत-बहुत शौगत करता हूं इस कारिक्रम की आयोजना और कल 10 अक्टूबर को देश भर के ग्रामीड छेतर में काम करने वाले विद्वान और विसेशक के उपस्तित हुए थे इस कारिक्रम की आयोजना में दिंद्याल सोथ संस्थान और रांबाव महलगी प्रवोधनी इन दोनों संगठोनों का बहुत योगदान रहा है मैं मंत्राले की ओर से उन्हें भी धन्यवाद देता हूं और पुना आप सब क को अन्रोत करना चाहता हूं मानी पढ़ान मंत्री जी को जोड़डार तालियों के साथ पनालमंत्री जी का आभान करें समर्पित समाथ सेवी नाना जी देश्मुख ने कई गामों की तखदीर और तस्वीर दोनों ही बदर डाले उनके द्वारा चलाए गई परियोजनाओं का पावन उद्देश था हर हाथ को काम हर खेत को पानी आए देखते हैं यह फिल्म गाउं खुशाल है चेहरों पर मुस्कान है तरक्की के बीज बो रहा है मेरा भारत विकसत हो रहा है कुछ ऐसी ही ग्रामियन दिकास की विचारधारा के निर्माता थे पद्म विभूशन श्री चंडिकादा सम्रेत्रावर देशमुक जिन्हें सारा देश आज भी नानाजीर देशमुक के नाम से जानता है नाना जी देशमुक का जन्म 11 अक्तूबर सन 1916 को महराश्र के छोटे से गाव कडोली में हुआ उनका बच्चमन कठिनाई और गरीबी में बीता शुरू से ही नाना जी प्रतिभाश अलिविद्यार थी थे और उन्होंने अपनी उच्छतर श जीवन लक्ष शिक्षा नहीं था वे तो अपना जीवन समाज सेवा को समर्पित करना चाहते थे इसी चाह ने उनके जीवन का रुख समाज सेवा और राजनीत के ओर मोड़ दिया वे जनसंग का महत्वण हैसा बने और एक सफल राजनीतिक जीवन व्यतीत किया कि 1968 में उन्होंने अपने घनिष्ट मित्र और प्रेणा स्रोल पंडित दीन दयाल उपाध्याय के सम्मान में सामाजिक आर्थिक पुनर रचना की प्रयूग शाला के तौर पर दीन दयाल शोद संस्थान की स्थापना की आज ये देश के उच्चतम शोद संस्थानों में से एक है जिसकी पर्यूजनायंद दिल्ली कुंडा चित्रकूर बलरामपुर और महाराश्ट में फैली हुई है दीन दयाल शोद संस्थान में महत्मा गांधी और दीन दयार उपाध्याय के मार्गदर्शन के अनुसा गाओं गाओं में प्रत्यक अवाधी को स्वावलंबी और स्वाभीमानी और कर्टुत्वान बनाने का प्रयास्तिया विश्वर कृता से इन प्रयास्तों को व्यावाहरी धरातल्पर सफलता मिल रही है नाना जी का मानना था कि समाज की असली सेवा सिर्फ समाज की बीच रहकर की जा सकते हैं इसलिए सन 1978 में नाना जी ने राजनीती से निवृत्ति लेली और अपना सारा ध्यान समाज सेवा पर केंद्रित कर दिया उन्होंने देश में ग्रामीर्ण ख्षेतरों के लिए शिक्षा, क्रिशी कल्यान, प्रध्योगीकी, सामाजिक संतुलन, ग्रामीर्ण आजीविका, स्वास्थि, स्वच्छता, पशुधन कल्यान और प्राकृतिक संसाधन संग्रक्षन जैसे स्वरूपों में बहु संख्य गूंडा में गूंडा ग्रामोदय यूजना के तहट नाना जी ने अंगिनत यूजनाई वसंस्थाइं स्थापित की जिनका उड़ेश था ग्रामीन छेत्रों में अनुसंधान को बढ़ावा देना और आर्थिक वसामाजिक असमानताओं को मिटाना जो उन्होंने सफलता को जल संग रक्षन और व्रिक्षा रोपन के नए तरीकों से परिचय कर वाया गूंडा और वीद में हजारों जिंदगियों को बदलने के बश्चात नाना जी सन 1990 में भगवान राम की कर्मभूमी चित्रकूट में जाकर बस गए उनके जीवन का सबसे महत्वपून समय यह नहीं भी था चित्रकूट में बसा देश का पहला ग्रामों दे विश्व इद्याले नाना जी से ही प्रेणा लेकर स्थापित हुआ और वे इसके पहले कुलाधी पती बने यह चित्रकूट की आत्मनिर्भरता की और एक बड़ा कदम था इससे ग्राम के युवकों को उच् स्वावलंबन अभ्यान के तहत समाशिल्पी दंपत्ती प्लस गाउं के लोगों ने मिलकर जो भी प्रयोग किया उसकी सफल प्रयोगों को देश भर में और देश से बाहर भी प्रतिपादित करने का काम हम लोग कर रहे हैं चित्रकूट में नाना जी ने विभिनक शेत्रों की उन्नती के लिए अनेक संस्थाएं स्थापित की आज चित्रकूट पूरी तरह से आत्म ने भर जिला है और पूरे देश के लिए एक प्रिल्णा स्रोत उदाहरण है नाना जी के रचनात्मा का वदानों को देखते नाना जी को 1999 में राश्ट्रपती ने राज्य सभा के लिए नामित किया साथ ही साथ 1999 में नाना जी को पत्म विभूशन की उपाधी से भी सम्मानित किया गया स्री नना जी को इमलाँ अँनका विए दित Susa चेस्टू को दोर्ट्स करते हो जाएंने कॵी आट्रॉशनों कि अट्राहां अ внимание. डुल है यदिता नाना जी कुछार से मुट आपका शेंविदोच 2021 से अव्य। बेलने वितoma कि टूहार। प्रिकेवलने की कि ऑनल भेस्थ डी tuần बीया ह difेट इपाज़ा आटाश कि अचैन की फेस्टाख सफ नर गीता कि हम शोल, आपने ले नहीं अपनों के लिए हूँ अपने वे हैं जो पीडित और उपेक चीते ऐसे निस्वार्त महापुरुष को हमारा शत्षत्ना मैं नानाजी देश्मुका जीवन दर्शन चरितार्थो गाउन सुखी, स्वस्थ और स्वच्छ रहें नएने टेक्नोलोजीज और इनोवेशन से हर घर आंगन सम्रिद्धी के दिये जले कल राष्टे इस तर के कांसल्टेशन्स में दिन भर जो विचार मन्थन हुआ उसकी रेक्मेंडेशन्स पर आएए एक फिल्म के द्वारा नजर डालते हैं झालते हैं झालते हैं झालते हैं झालते हैं झालते हैं नया भारत बनाना है तो सबसे पहले गाओं को गरीबी से मुख्त करना पड़े और इसलिए आज नाना जी देश मुख्त वो इसमरान करते हुए हम लोग इस कारिक्रम के आयोजना किये हैं झालते हैं झालते हैं झालते हैं और मैं कहूंगा कि यह हमेशा होना चाहिए और रेगूलर होना चाहिए तो जो मिनिस्ट्री आफ रूरल डेवलप्रेंट कर रही है नाना जी देश्पू के जहनती पे जो काम हो रहा है एक बहुत ही प्रेद्रदायक काम है अब मुझे लगता है यह 2022 तक यह सरकार संभाव कर पाई की है यह काफी अच्छा प्रोग्राम था जिसमें बेकाउट सेशन्स किये गए पाच डिफरेंट विश्यों को लेके तो हमें काफी उमीद है कि हम जरूर अपना 2022 तक जो किसानों की इंकम डबल करने का जमारा मिशन है वो जरूर पूरा हो सकता है जो रिकमेंडेशन सामने आया है उससे ज्यादा से ज्यादा फाइदा देश के सबसे गरीब को मिलकर यह मिशन अन्तियों जरूर सक्सेस्पल होगा मुझे उम्मीदे जिस निष्ठा से हमारे नानाजी देश मुखनी किया और आज के सरकार जिस निष्ठा से कर रहे हैं उसके तरब जा रहे मुझे लगता है कि 2022 में कुछ परसेंटेज या हाई परसेंटेज पावर्टी अलिविएशन हो सकता है पहला मुद्ध ये था कि ये सब काम जब कर पाएंगे जब ग्रामसभा को एंपावर करेंगे तो एंप ग्रामसभास तो बग्राओंगे कर दो चुछ परसेंट बधिविद फ्राइज और नर्म पस्पेक्टिव ये ये इसे शुरुबाद करनी होगी इस ये इसे बाइब इसे बिल्सक्राइब कर दे गूगिज़ गिए ये पाटिसर गूर। पूर इसना शोर्य बेनिफिशियरी पूर इस इस थे कोलना थे पूराइब दूप्टेश्स फिरस लानिंग प्रेवनाज दूपर फिरस्ट दूपर प्रेश्चेङर के लिए कि एक भी पिक्चर हो बच्ची कोई भी बात हो और जिस दिन एक आथ्मी क्लास की बच्ची को समझ में आ जाए उस दिन हमें कि एक भी बात है जब तक मानसिक्ता नहीं बदलेगी लोगों की जब तक पिसान का बेटा किसानी करना नहीं चाहेगा तब तक खेती का उधार नहीं होगा कि खेती कि झाए जब पर उस दिन एकारी से लिए भी खेती और मताव। तो गाउं अब लोकल नहीं ग्लोबल कहे जाएंगे टिकनोलोजी से जुड़कर राष्ट्र विकास से जुड़ जाएंगे डाश्बोर्ट दिशा से मिलेगी सही दिशा जन प्रतिनिधी को जानेंगे वे अपने एक शेत्र की योजना से जुड़ी जानकारी को हम मानी प्रधान मंत्री जी से विनम्र निवेदन करते हैं कि क्रिप्या दिशा डैश्बोर्ट को लांज करें रिमोट का बटन दबाकर दिशा डैश्बोर्ट जिला विकास समनवय और निगरानी समिती यानि दिशा समिती सांसदों के नेत्रित्व में जिला में हो रहे विकास कारियों का अनुश्रवन करने एवं कन्वरजन्स थापित करने हेतू बनाई गई है उद्देश है कि 20 मंत्रालेयों के 41 प्रमुक कारिक्रमों की विस्तृत समीक्षाकर देश भर में हो रहे है विकास कारिक्रमों में जन प्रतिनिधियों की भागेदारी एवं गती प्रदान करना दिशा डैशबोर्ड दिशा समीति के निर्णय लेने के कारेओं में सहायता करने हेतु बनाया गया है ये देश का एक मात्र ऐसा डैशबोर्ड है जिसमें देश के अलग-अलग मंत्रालेयों के विभिन्न योजनाओं की जानकारी एक ही जगे दिखती है अब तक दिशा डैशबोर्ड पर तीम मंत्राले से छे योजनाओं की जानकारी बी स्क्रीन और साथ सिक्षन्स में दिखाई जाती है जिन पर 92 KPI और 151 करोर डेटा पॉइंट्स उपलब्द हैं चाहे वो मन्रेगा हो या उजवला योजना या स्वच्छ भारत अभिया अनित्यादी सब की जानकारी दिशा डैशबोर्ड पर उपलब्द है यही नहीं दिशा डैशबोर्ड में हर योजना के लिए देश के हर स्तर की जानकारी एक जगे मिलती है चाहे वो ग्राम पंचायत हो, विधान सभाक शेत्र या संसद ये कारे कशेत्र इससे सांसद और विधायकों के कारियों और फैसलों में निपुन्टा आती है और विकास कारियों में आ रहे हैं वे वधानों के उपाय करने में आसानी होती है दिशा डैशबोर्ड के बहु आयामी प्रस्तुती के माध्यम से किसी भी लोजना, किसी भी मंत्राले, किसी भी च्षेत्र, किसी भी वित्य वर्ष का डेटा तुलनात्मक दृष्टी से देखा जा सकता है दिशा डैशबोर्ड, स्पार्ट गवनेंस की ओर भारत सरकार की एक नवीम पहल दिशा डैशबोर्ड, अस्टेप ट्वर्ट्स डेटा ट्रिवन डिसिशन मेंकिंग ग्राम समवाद तो जनता के लिए जानकारी मंज है विकास कारिक्रमों से जुड़ी जानकारी अब होगी आपकी मूठी में मोबाइल एप के द्वारा पार्दर्शेता और जवाब देही का इससे अच्छा जवाब भला और क्या होगा हम मानिनी प्रधान मंत्री जी से अनुरोध करते हैं कि क्रिप्या ग्राम समवाद एप का शुभारंब करें रिमोट का बटन दबा कर ग्राम समवाद मोबाइला दो हजार बाइस तक एक नए भारत के सपने को साकार करने के लिए भारत के ग्रामीन क्षेत्रों का विकसित होना अनिवारे है और तीवर गती से ये विकास हो भी रहा है विकास से ग्रामीन परिद्रिश्य में आ रहे बदलाव की सूचना जन मानस तक पहुचाने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है ये पहल ग्राम समवाद मोबाइल एप से संभव हो रही है ग्राम समवाद मोबाइल एप सूचना से सशक्ति करन ये एप आपको अपने क्षित्र में होने वाली सारी ग्रामीन विकास योजना के बारे में जानकारी देगा, वो भी आपके अपनी भाशा में जल्द ही में, इसमें आप अपनी ग्राम पंचायत के साथ साथ अपने क्षित्र के किसी भी ग्राम पंचायत के बारे में जानकारी सकते हैं बस अपना स्थान चुने किसी भी योजना पर क्लिक करें और पाएं उससे संबंधित हर जानकारी सवालों के जवाब पढ़ें आंकड़े देखें और सरकारी अधिकारियों से संपर्क करने का माध्यम पाएं यहीं नहीं आप इस स्पीकर पर क्लिक करके सारी जानकारी सुन भी सकते हैं ग्राम संबाद मोबाइल आप सूचना से सशक्ति करौन कि बहुत बहुत सारे शुप काम ना है नाना जी देश मुख ने ग्रामीन परिवेश के छोटे-छोटे कारियों को भी पहचान दिलाई ताकि लोग आत्म निर्भर बने और स्वावलम भी बने नाना जी का यहीं सपना तो पूरा हो रहा है आर्सेटी के द्वारा आर्सेटी क कि ग्यारा भवनों का शुभारंब करने के लिए हमारा विनम्र आग रहे है माननी प्रधान मंत्री जी से कि क्रिप्या ग्यारा भवनों का शुभारंब करें राष्ट को समर्पित करें रिमोट का बटन दबाकर और यह देखिए यह ग्यारा इमारते हैं जिनका और अब हम लाइब कनेक्ट भी होना चाहते हैं उनसे यह देखे लाइब कनेक्ट हो गए हम एनाइसी के द्वारा बिल्कुल लाइब है यह हम आपको बता दें कि नाना जे देखमुक के नाम से आर्सेटी जें चिरॉंग, असाम, राजकोट, गुजरार, टॉंग, यूपी में मुजफर नगर, हात्रज, संतकबीर नगर और लोगनायक जैप्रकाश नाराण के नाम से जो आज सिटीज हैं वो हैं एलिरू, आंधरप्रदेश, पोरबंदर गुजरात, पानीपत हर्याना, यूपी में गोरकपुर और सिध्धात नगर बहुत-बहुत सारे शुप कामनाय, बहुत-बहुत सारी बढ़ाई आप सभी को, पसल अनवेश्वनों और अविश्कारों में हम विश्व में किसी से भी पीछे नहीं हैं, बहतर पैदावार बढ़ाने में मील का पत्थर साबित होगी, अत्यादुनिक, स्वचालित और क्षती रहित, अनॉमिक स्पेसिलिटी को राष्ट को समर्पित करे माननी, रिपोर्ट का बटन दबा कर जलवायू परिवर्तन, फसलों की उत्पादक्ता के लिए एक जोलंथ समस्या है भारतिये खाति सुरक्षा को बनाय रखने के लिए जलवायू अनुकूल फसल किसमें विक्सित करना आवशक है इस लक्ष की प्राप्ति के लिए भारती कृषी अनुसंधान संस्थान ने एक अत्याधूनिक एवं सोचलित प्लांट फिनोमिक्स केंद्र की इस्थापना की है फिनोमिक्स एक आधूनिक बहुँ विश्यक्विक्यान है जिसमें लगभग वास्तविक समय में पौधों को बिनाक्षती पहुँचाए सेंसस एवं कम्प्यूटर की साहता से लक्षन प्रारूपं किया जाता है यह केंद्र हाइटेक नियंत्रित जलवायू वाले ग्रीन हाउस गतिशील फिल्ड कन्वेयर सिस्टम स्वचालिट भारुतोलन उर्वरक एवं सिचाही स्टेशन और विभिन इमेजिंग सेंसस से सुसर्जित है यह केंद्र जलवायू अनुकूल फसल किसमें विक्सित करने के लिए उपयोगी श्रेष्ट जीन प्रारूपों एवं जीनों की पहचान करने के लिए प्रतिबत है पद्म विभूशन से सम्मानित स्वर्गिय श्री चंद्र का दास अमरित्राव देशमुक जो एक महान सामाजिक कारी करता रहे है उनके सम्मान में आज इस गेंद्र को भारत के माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा नाना जी देशमुक प्लांट फिनोमिक्स गेंद्र के नाम से राश्ट को समर्पित किया जा रहा है बहुत बहुत बढ़ाई आप सभी को अद्भूद द्रिश समाथ से वी नाना जी देशमुक के प्रती राश्ट्र की निष्ठा और श्रद्धा जताता एक दाक टिकेट डाक पिभाग द्वारा जारी किया जा रहा है नाना जी देशमुक की जन्व शताबदी को कमेमरेट करने वाले इस डाक टिकेट का विमोचन करने के लिए हमारा निवेदन है माननी प्रतान मंत्री जी से यह आप स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं उस डाक टिकेट को बहुत बहुत धन्यवाद माननी प्रतान मंत्री जी आपका माननी प्रतान मंत्री जी की भावनाएं और योजनाएं दोनों ही गाउं वरीब किसान खेत खलिहान से अटूट जुड़ गई है देश साक्षी है मारिनी प्रधान मंत्री जी एक व्यक्तित्व ही नहीं विकास का पर्याय बन गए हैं भारत वास्यों वे ऐसे सुराज के लिए श्रद्धारत हैं जहां हर युवक को रोजगार हर किसान को उसकी महनत का प्रतिफल मिले गावों की सम्रिद्धी नई-नई टेक्नोलोजी से जुड़कर विकास क्रांती का बीज बोती रहें गावों को विकास का वात्सल्य देने वाले मानिनी प्रधान मंत्री जी से अब हमारा निवेदाने की कृप्या हम सभी को संबोधित करें शुप कामनाएं दें मन्च पर विराजमान मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिमान नरेंद्र सुन जी तोमर श्रिमान राधा मोहन सुन जी श्रिमान राम प्रपाल जी आदव श्रिमान पुर्शतम जी रुपाला और दिन दयाल रिसर्च इंस्टिटूट के चैर्मेन श्रिमान विरेंद्र जी त्षी जी और देश के कौने कौने से आये हुए मेरे प्यारे गाउं वासी आज लोक नायक जैप्रकास जी के जन्म जैन्ति का उसर है और आजी के दिन लोक नायक जैप्रकास के निकटस्त साथी श्रिमान नाना जी देश्मुक की जन्म जैन्तिक शताब्दी का भी आउसर है इन दोनों महापुरुषों ने अपने जीवन कान में एक ऐसे संकल्प का परिचे कराया और जिस संकल्प के लिए उन्होंने स्वयम को जौक दिया और सिद्धी प्राप्त करने तक वे जीवन का पल पल मात्र भूमे के लिए देश वासियों के कल्याण के लिए अपने संकल्प को साकार करने के लिए वे जीवन भर जुटे रहे लोक नायक जैप्रकाज जी आज आधी के अंदोलन में युवाओं की प्रेरणा रहे थे 1942 हिंद छोड़ो ये अंदोलन अपनी तिवरता पर पहुँचा मात्मा गांदी सरदार पट्रेल समेच सभी राष्ट पुरूश अंग्रेज सल्तनत ने जेलों में बंद कर दिया और ऐसे समय जैप्रकाज जी लोहिया जी ऐसे युवाओं को ने आगया करके उस अंदोलन की बंगडोर संभाली थी और उस कालखंड की युवाओं पीडी के मन में वो प्रेणा का स्रोत मन गए थे आजादी के उस कालखंड में जैप्रकाज जी लोक नायक के रुपए युवाओं रुदयों के लिए एक प्रेणा का केंद्र बन गए थे लेकिन दावेश आजाद होने के बाद बहुत बड़े बड़े लोग सत्ता के गलियारों में अपनी जगा डूनते नजर आते थे ये जैप्रकाज नारायन थे जिन्होंने सत्ता की राजनीती से अपने को दूर रखा और आजादी के बार जैप्रकाज जी और उनकी स्रीमती प्रभादेवी जी ने ग्रामो थान के मार्क को चुना लोग कल्यार के मार्क को चुना नाराजी देश मोख देश उनको जादा जानता नहीं था देश के लिए उनकी अपना जीवन दे दिया था लेकिन जब जैप्रकाज यहां ब्रस्टाचार के खिलाब जंग लड़ रहे थे आपात काल के पूर्व फिर एक बार जैप्रकाज जी देश में पनप्रहे ब्रस्टाचार राजनिती ब्रस्टाचार उच्च पदों पर पले बड़े ब्रस्टाचार उसके खिलाब दुकी होकर के विद्ध्यारती अंदोलन के साथ जुड गए थे गुज्रात के नवनिमाण अंदोलन से प्रेड़ा लेकर के जैप्रकाज जी फिर एक बार मैदान में आ गए और जैप्रकाज जी के आने के बाद दिल्ली की सल्तनत में खलबली मची गई जैप्रकाश जी को रोकने के रिए क्या क्या किया जा सकता है उसके लिए शड़ियंत्र होते थे और पट्ठना में एक बार ऐसी स्थित्ष आई कि जैप्रकाश जी के ऊपर एक सारवजने कारकमे जब मार्च निकल रही थी जै प्रकार जी पर बहुत बड़ा हमला हुआ और उस समय उनके बगल में नाना जी देश मुख खड़े थे नाना जी ने अपने हाथों पर वो मृत्युगंड के रोप में आये हुए प्रहार को जेल लिया उनके हाथ की हड़ियां तूड गई लेकिन जै प्रकार जी को चोड़ से उन्होंने बचा लिया और वो एक ऐसी घटना थी कि देश का ध्यान नाना जी देश मुख की तरफ गया नाना जी देश मुख जीवन भर देश के लिए जीए उन्होंने ऐसे कपल तयार किये दिन्द्यार रिसर्च इंस्टिटूट के माध्यम से देश के लिए जीना सिखो देश के लिए कुछ करके रहो इस मंत्र के साथ युवा दंपत्यों को उन्होंने निमंत्रित किया शैकड़ों की तादाद मैंसे युवा दंपत्य आया आगे और उन्होंकों उन्होंने ग्राम विकास के काम में लगाया जब मुरार जी वैप्रदान मंत्रि थी है देश में जनता पार्टी का शासन था नाना जी देश मुक को मंत्री परिशद के लिए आमंत्रित किया गया जैप्रकास जी के कदमा पर ही नाना जी ने भी मंत्री परिशद में जुणने से विनम्लता पूर्वक इनकार किया और स्वयम को राजनितिक जीवन से निवरुत्त करके साथ साल की उमर के बाद वे जब तक जिवीत रहे करीब साड़े तीन दसर तक उन्होंने अपना जीवन चित्रकूट को केंद्रमिंदू बना करके गौंडा को केंद्रमिंदू बना करके ग्रामिन इविकास के लिए खपा दिया आज मुझे खुशी है कि नानाजी की जन्मस्टी के इस अवसर पर भानत सरकार इन महापुरुसे के सपनों के अधार पर और मात्मा गांदी ने जो रास्ता दिखाया उस रास्ते पर ग्रामिन विकांथ की दिशा में हम कैसे आगे बड़े हमारे गाउं आत्मंदिर भर कैसे बने हमारे गाउं गरीबी से मुक्त कैसे बने हमारे गाउं बीमारी से मुक्त कैसे बने हमारे गाउं जिसमें आज भी जातिवाद का जहर गाउं को विखेर देता है गाउं के सपनों को चूर चूर कर देता है उस जातिवादी भावनाओं से उपर उठा के गाउं एक समरस गाउं बने सब को जोडने वाला गाउं बने और सम्मिलकर के गाउं के कल्यान के लिए संकल पकरे उस प्रकार के गाउं के विकास को जन्भागिदारी से आगे बढ़ाने की दिशामे बानत सरकार अनेक विद कदम उठा रही है आज मुझे यहाँ पर देश के ग्रामिण जीवन के लिए सोचने वाले ग्रामिण जीवन के लिए योगदान देने वाले ग्रामिण अर्थकारन का ग्रामिण क्रिशी जीवन का ऐसे बिन बिन विशोव पर जिनकी मारत है ऐसे देश के तिन सो से जादा लोग कल पूरा दिन बैठे अलग अलग जुथों में बैठे आदूनिक संदर्म में गाउं का विकास कैसे हो उसका विचान भी मर्श किया और पूरा दिन बर इन अनुभवी लोगों ने जो मन्तन किया है उससे जो अमरित निकला है आज अभी एक वीडियो के माध्यम से उसे कुछ प्रस्तुत करने का भी प्रयास हुआ लेकिन मैं इन सब मानुभाओं को भी स्वाद दिलाता हूँ कि आपने जो विचार मिमर्श किया है मन्तन किया है और जो बिंदू छाट करके आपने निकाले हैं बारत सरकार उसको गौर करेगी गंबीरत्य से लेगी और उसमें से जितने करणिय मुद्दे हैं एक्सनेबल उसको भारत सरकार की योजनाओं में समाहित करते हुए कई वर्षों के बाद इतने बड़े फोरम में भारत के ग्रामिन जीवन के विशे में चिंतन और चर्चा हुई है देश के हर कौने से लोग आये हैं अलग-अलग इलाके की प्रकृति अलग है वहां की समस्याइए अल है वहां की आवशक्ता है अलग है रूची प्रकृति प्रवृति के अनुसार गाउं का विकाज जड़ों से जुड़ा हुआ होगा तो वो सस्ट्रेनेबल ग्रोथ के लिए गारंटी होता है बार से थोपी हुई चीजें ग्रामिन जीवन के अंदर ज्यादा समय को एक फोर प्रामिन जीवन बार से थोपी हुई चीजों को स्विकार करने के लिए साहत नहीं जुटा पाता है और इतले हमारा प्रयास यह हैं कि गाउं की अपनी जो शक्ति हैं गाउं का अपना जो सामर्त है सबसे पहले उसी को जोडते हुए विकास का मोडल बनाएं को जो गाउं के लोगों अनुकूल होता है परिचीत होता है उसमें थोड़े मोडिफिकेशन की जरुत होती है इसके लिए वैज्यानिक तरीके से आर्थी दृस्टी से टेक्नलोजी की दृस्टी से एक सपोर्ट सिस्टिम की रिक्वार्मेंट होती है और अगर उसको हम बल्टे करके चलते हैं तो गाउं आसानी से उसे जुड़ जाता है गाउं उस विकास यात्रा को अपने कंदे पर उठा लेता है और सस्ट्रेनबल विकास की वो एक गारंटी बन जाता है आपने जो चिंतन मनन किया है उस धरती के अनुभव के आधार पर किया है और उस अनुभव के आधार पर की हुई चीजे मुझे विस्वास है कि आने वाले दिनों में ग्रामिन विकास को जिस तेजी से हम लेना चाहते हैं एक बात हमें समझनी होगी हम विकास करना चाहें इतने से बात पूरी नहीं होती है हम अच्छा करना चाहें इतने से बात पूरी नहीं होती है अगर हम चीजों को समझ शीमा में करें हम हमारी योजनाओं को जो लाभार्ती है टार्गेटेड ग्रूप है उनके लिए सत प्रतिशत लागू करें योजनाओं जिस मिजाद से शुरू करी गई जिस प्राच्छ भूमी में शुरू की गई उसमें डाइलूजन ना आए डाइवर्जन ना आए और उसको लागू करने का समय सिमा में प्रयास करें और वो भी आउट्पुट आधारित नहीं आउटकम आधारित हो सिर्फ हमने इतना बजेट खर्च दिया वो नहीं इस बजेट का ये हमारा लग्षता ये हमने परिपूर्ण किया अगर इस प्रकार से हमें कॉम्प्रिहेंसिव प्रयास करेंगे और समय सीमा में करेंगे तो मुझे विश्वास है कि 70 साल में ग्रामीन विकास की जो गती रही है 2022 आजादी के 75 साल मनाएंगे तब हमारी विकास की गती तेज होगी कि जो 70 साल से सपने संजो करके बैटा हुआ मेरा ग्रामीन विकती है उसकी जिन्दगी को भी बदलाव ला सकता है आज गाउं का नागरिक भी शहर की बराबरी की जिन्दगी जीना चाहता है जो सुवीदा शहर को उपलब्द है वो सुवीदा गाउं को उपलब्द होनी चाहिए अगर शहर में बिजली जगमगाती है तो गाउं में भी बिजली जगमगानी चाहिए अगर सहर के लोग मन चाहे तब टीवी देख सकते हैं गाउं के लोग भी देख सके अगर सहर का बच्चा स्कूल की लेबरेटरी में जाकर प्रयोग कर सकता है तो गाउं का बच्चा भी स्कूल की लेबरेटरी में प्रयोग करने के लिए उसको आउसर हो रहा है अगर सहर का बच्चा आधुनिक कम्पूटर के द्वारा टेक्नोलोजी की सिख्षा प्राप्त रहा है तो ये भी आवस्चक है कि गाउं के बच्चे को भी उसी टेक्नोलोजी के द्वारा प्रसिक्षित होने का आउसर मिलना चाहिए उसको भी टेक्नोलोजी में आगे बढ़ का अवसर मिलना चाहिए अगर इंटरनेट आज कभी कभी गाउं में टीचर रहने को तयार नहीं डॉक्टर रात को चले जाना चाहता है लेकिन जो सुविदाएं शहर में है वैसी अगर हम सुविदाएं अगर नल से पानी आता है ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क है इंटरन से जुड़ा हुआ है 2400 घंटे बिजली है चूला जलाने के लिए गैस उपलब्द है अगर इन प्रांस्विदाओं को भी अगर हम पहुंचाने में सबल होते हैं तो एक क्वालिटी अप लाइफ में जो बदलाव आएगा वो गाउं में भी लोगों को रहने के लिए प्रे की हाजरी भी बदलाव का एक बहुत बड़ा कारण बनती है और इसलिए मात्मा गांदी ने जो सपना देखा था दिंदा अलुपादय जी ने जो चिंतन किया था नाना जी और जैप्रकाजी लोगों ने जिन विचारों को लेकर के जीया था इनी आदर्स जाना को लेते हु हमारे देश में संसाधनों के कारण आखरी छोर के इंसान को हम कुछ नहीं दे पाते हैं आज भारत सरकार में आने के बाद मैं इस बात से अब सहमत नहीं हूँ हिंदुस्तान के आखरी छोर के व्यक्ति को भी अगर उसके हक का जो है उसको पहुँचाना है तो देश के पास संसाधनों की कमी नहीं है जो कमी महसूस होती है वो गुड गवर्नन्स की है सूसासन की है जिन जिन राज्यों में गुड गवर्नन्स है सरकारी मसिंद्री निर्धारी समय में टार्गेटेड काम को पूरा करने की आदी है तो वहाँ पर बडला नजर आता है आप देखिये मंद्रेगा अम मंद्रेगा की एक मिसेश्ता है वो बना है गाओं के गरीब लोगों को रोजगारी देने के लिए लेकिन अनुभव यह आता है कि जिस राज्यों में जादा से जादा गरीबी है वहाँ पर मंद्रेगा का काम कम हो रहा है लेकिन जिन राज्जों में कम गरीभी है लेकिन good governance है वहां राज्य proactive है ज़ादा से ज़ादा योधना बना देते हैं ज़ादा लोगों को जोड़ देते हैं और ज़ादा काम कर लेते हैं और इसलिए ग्रामेर विकास के लिए good governance पर बल यह हमारे सरकार का निरंतर प्रयांस है। आज जो दिशा नाम का जो डिजिटल डेश्बॉर्ड आपके सामने प्रस्तूत किया गया, वो एक प्रकार से गुड गवर्नन्स की दिशा का एक एहम कदम है। जिसके कारन सेंटरली हर चीज को monitor किया जा सके। समय सीमा में review किया जाए। अगर उसमें कमिया है तो उसको correct करने के लिए major लिए जाए। और policy problem है तो policy correct किया जाए। अगर person problem है तो person को correct किया जाए। लेकिन दिशा इस प्रकार का डेश्बोर्ड के कारण एक तो इसके मॉनिटरिंग की पूरी ववस्ता आप हिंदुस्तान के सभी गाउं के साथ जुड़ेगी दूसरा बारत सरकार का जो वीजन है राच्य सरकार की जो योजनाए है और हमारा जो पारलामेंट का मेंबर है और डिस्ट्रिक की काई है यह सभी अगर विकास को एक सुत्र में करेंगे प्रावरिटी समान होगी तो हमें इच्छी परणाम जरूर मिलेगा और इसलिए इस दिशा के माध्यम से जनब प्रतिनिद्यों को सक्रिय रुप से जोड़ने का एक एहन काम बारत सरकार ने किया है इस दिशा के द्वारा पार्लेमेंट का मेंबर जिला हिकाय के साथ बैट करके इन सारी योजनाओं का रिव्यू करता है प्रावरिटी वहां की आवस्टता के नुसार तै करता है चीजें यहां से ठोपी नहीं जाती है और इसरी के कारण कार्य में गती लाने की दिशा में एक बहुत बड़ी सफलता मिली लोग तंतर की सफलता शिरफ कितने लोग मत पेटी में मत डालने जाते हैं बोट डालने जाते हैं दुर्भागे से कई वर्षों तक हमने लोकतंत्र को यहां सिमीत कर दिया कि पांच साल में एक बार जाना, डिबे में परचा डाल देना या बटन दबा देना और फिर सरकार जो भी चुन करके आए, जो भी बाड़ी चुन करके आए, पंचायच जो चुन करके आए वो हमारा पांच साल में भागे ताय करेगी, मैं जबता हूँ, लोकतंत्र को इतना सिमीत नहीं सोचा जा सकता, लोकतंत्र का एक महत्वपुड काम जरूर है, तो जो अपनी पसंद की सरकार चुने, लेकिन लोकतंत्र की सफलता तब होती है, जब जन भागीदारी से देश चल जन भागीदार से नगर की विकास याफ्रा चले, और इसलिए जनता के साथ सरकार का समवाद अनिवार यह होता है, जीवन्त समवाद होना चाहिए, उपर कीसे नीचे की तरफ करेक्ट गाइडलाइन जानी चाहिए, और नीचे से उपर की तरफ करेक्ट इंफर्मेशन जान चाहिए अगर ये टूवेट चैनल परफेक्ट होती है तो योजनाएं नीतियां और बजेट एलोकेशन सही टारगेटेड जगा पे सारी चीज़ें हो सकती है और इसलिए आज एक मोबाइल एप के द्वारा ग्रामिन समवात के द्वारा गाउं का व्यक्ति अपने मोबाइल फोन के माध्यम से सही जानकारी उपर तक पहुंचा सकता है और उपर से सही मारदर्शन लास्ट मैं तक सीधा पहुंच सकता है और उसके कारण वहां स्थानिय इकाई जो सरकारी रहती है उन पर भी दवाव पैदा होता है क्योंकि गाउं का व्यक्ति कहता है कि बाबु कहते ही योजना लेकिन मेरा मोबाइल फोन को कहता है यह योजना है आप बताईए हमारी हां क्यों लागू नहीं हुई यह जनता को जांदूरत करने का एक बहुत बड़ा काम इस मोबाइल एप के द्वारा टेक्नलोजी का उप्योग करते हुए जनता के साथ सम्वाद बढ करते हुए काम को दिशा देना गती देना उसकी दिशा में हम प्रयास कर रहे हैं आज आर्च सेती का भी देश बर में कई जगा पर उद्धाटन हुआ है उसी प्रकार से एगरिक्टर कल्चर विभात का यही पर एक फेनोमिक्स का भी एक बड़ा महत्वपरून प्रांट का उद्धाटन हुआ है हमारे देश में क्रिशिक छेत्र और पशुपालन यह ग्रामीन जीवन की अर्थ बवस्ता के केंदर बिद्धु बैह लेकिन साथ साथ हमारे ग्रामीन जीवन में जो आर्टीजन्स हैं उनका भी ग्रामीन अर्थकारण में बहुत बड़ा योगदान ह और इसलिए चाए पशुपालन हो चाए खेटी हो चाए हद्करगे का काम हो हस्तकला से जुड़े हमारे लोग हो उनको जोड़ करके हमने हमारी अर्थ व्यवस्ता के पीलर्स को मजबूत करने की दिशा में हम काम कर रहे हैं 2022 बारत की आजादी के 35 साल देश के किसानों की आयट डबल करने की दिशा में एक संकल पर लेकर के हम काम कर रहे हैं एक तरफ किसान की जो इंपुर्ट कोस्ट है उसकी जो लागत है उसको कम करना है और दूसरी तरफ उसका उत्पादन जो है उसको बढ़ाना है अगर ये इन दोनों की जोग हम चलेंगे तो हमें टेक्नलोजी की मदर लेनी होगी हमें आधुनिकता की तरफ जाना होगा पशू पालन पशू की संख्यक भले कम हो लेकिन दूद का उत्पादन जादा हो प्रती पशू दूद का उत्पादन बढ़े उस दिशा में हम जितना तेजी से आगे बढ़ेंगे वो ग्रामिर अर्थ जिवन को आगे बढ़ाएगा हमा आज दुनिया में केमिकल वैक्स की बढ़ले में शहद वाला वैक्स जो है मोम है उसकी दुनिया में बहुत बड़ी मांग बढ़ रही है लोग केमिकल वैक्स से मुक्ति पां करके हनी भी का जो वैक्स होता है उसकी और जा रहे हैं अगर हम गावों में मंदू मख्वी पालन को बढ़ावा दे साइन्टिमिक तरीके से हनी भी पालन करना हमारे किसान के या पसुपालक के साथ जुड़ जाए अतिरीक इंकम की सम् और आज जो बहुत बड़ा मार्केट बी वैक्स का है हनी बी के वैक्स का है केमिकल वैक्स से लोग मुक्ति चाहते हैं भारत इसमें बहुत बड़ा मार्केट को दुनिया में कैप्टर करने की ताकत रखता है और उस दिशा में हम आगे जाना चाहते हमारे यहां मच्छ हमारे अग्रिकल्चर हो, उसमें भी टिम्बर की खेती, पचुपालन के साथ साथ, खेती के साथ, अगर खेत के किनारे पर टिम्बर की खेती करें, तो देश आज जो टिम्बर इंपोर्ट करता है, उससे बच जाएगा, और देश का किसान टिम्बर से इतनी सारी कमाई कर पांच-दस साल मेहनत करने की जरुद है, अपने आप पनना माना शुरू हो जाते हैं, तो ऐसी एक comprehensive integrated approach के साथ, ग्रामिन विकास को आगे बढ़ाने की दिशा में हम काम कर रहे हैं, हम कुछ काम निर्धारिश समय सिमा में करने की इरादे से करते हैं, मुझे खुसी है कि ग्रामिन जीवन के साथ एक गंदकी ग्रामिन जीवन का हिस्सा बन गई, लोग सहते रहें, उन्होंने यहीं मान लिया, हमारे नसीब में यहीं लखा हुआ है, और दीरे दीरे जैसे जागरुत्ती आ गई, लोगों में यह बढ़लाव की शुरुवात होग गाउं की माता और बेहनों के सम्मान का एक अभियान चला, टॉइलेट बनाने का अभियान चला समय सीमा में, टॉइलेट बनाने का सौचालाई बनाने का काम चला, और आज दिरे दिरे इस्तिती आई हैं, कल तक जिसे हम सौचालाई कहते थे, आज हिंदुस्तान में उत्तर माता और बहनों की इज़त के लिए इस से बड़ा कोई तोफा नहीं हो सकता जो कि हम टॉइलेट बना करके देते हैं हमारी माता और बहनों को सौच के लिए खुले में जाना पड़े सूरज धलने तक का इंतजार करना पड़े और सूबे सूरज उगने से पहले जाकर के आना और दिल में कभी जाने की नौबत आई उस मा बहन को कितनी पीडा होती होगी ये जब तक उस संवेजना को हम अनुभाव नहीं करेंगे तब तर ओपन डेप्रिकेशन फ्री का अंदोलन सफल नहीं हो सकता है और इसलिए जब इस सोचाले बनाने की बात आए उन मा बहनों की इज़त की तरफ देखे उन मा बहनों की परिशानियों की तरफ देखिए आपको भी लगेगा बांकी काम छोड़ करके पहले भारत सरकार की योजना से मैं सोचाले बनाओं और सोचाले का उप्योग कड़े के आदर बाओं डाई लाग से अधिक गाउं ओपन डेफिकेशन फ्री होने के लिए आगे आए उन्होंने करके दिखाया मैं इन गाउं को रुदे से बढ़ाई देता हूं उन्हेंने मा बहनों की इज़त के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाया है और मा बहनों की इज़त करने वाला गा होता है मैं उसको नमन करता हूं उन गाउं अच्छों को नबन करता हूं कि जिनों ने इस महतलब न काम पो किया है कि स्वथ्ठता ऐस गाउं का स्वभाव बन रहा है से गाउं लिए number को लेने लगा ऑर उसमें भी एक बोहुत बड़े बड़ाओ की हमारे कई गाउं आजादी के सतर साल के बाद भी अथारा हजार गाउं ऐसे जो आज भी अथारवी शताब्दी में जीते हैं न बिजली का खंबा है न बिजली का लट्टू है न गाउं में कभी बिजली देखी है हमने बिड़ा उठाया लाल के लिए से कहां एक हजार दिन में 18 हजार गाओं में बिजली पहुँचाएंगे और मुझे खुसी है कि राज्य सरकारों ने भी उसमें हाथ पटाया बारत सरकार ने भी उसमें तेजी लाई और आज बहुत तेजी से 18,000 गाउं के उस लक्स को पूरा करने की दिसा में हम आगे बढ़ रहें करीब करीब 15,000 गाउं में बिजली पहुँच गई अब गाउं में बिजली पहुँच गई तो हम वहां टकने वाले नहीं हैं अब हमारा सपना है गाउं हो या शहर गर होआ जोपड़ी हरें के घर में बिजली का लट्टू होना चाहिए 24 गंटे बिजली मिलनी चाहिए बड़ा बयान दूठाया है और इसलिए गड़ी परिवारों को घर में कनेक्शन देने के लिए पहले पैसे देने पड़ते हमने ताय किया है मुफट में कनेक्शन देंगे बिजली पहुंचाएंगे और मुझे विश्वा से एक बार बिजली आई तो घर के जीवन में भी बड़ाव आएगा बच्चों को सिक्षा के लिए सुविदा बढ़ेगी घर का जीवन बढ़ेगा 24 गंटे बिजली देने का निर्धारित लख्च के साथ काम करने की दिसा में आज हम आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान के ग्रामिन जीवन को बदन ले के लिए हमारे जो ग्रामिन लोग उत्पादन करते हैं उसको शहर में एक फैसन स्टेट्मेंट के रुप में हमें पलवित पुश्पित करने की दरोख है सामान निव्यक्ति ने अपने हाथ से बनाए हुई चीजें अगर बड़े बड़े घरों में थोड़ा सा उसका उप्योग शुरू हो जाए ग्रामिन एकोनामि को बड़ी ताकत मिल जाएगी अगर दिवाली के दिये गाओं के मेरे कुमार के बनाए हुई अगर हम खरीजेंगे तो उस मेरे कुमार के घर में दिवाली का दिया अपने आप जलने लग जाएगा और ये हमारे ले मुश्किल काम नहीं हम शहर में रहने वाले लोग हमारी पूरे जीवन की आवश्यक्ता को ग्रामिन अर्थकारण के द्रिश्टिकोन से आगे बढ़ाएंगे तो नयापन भी महसूद होगा एक जीवन में संतोस का भाउग जाएगा और इसलिए शहर गाउं के लिए एक मार्केट प्लेस बनना चाहिए सिरफ गाउं से आने वाला अनाच शहर के लिए मार्केट प्ल होने वाली हर चीछ शहर के लिए मार्केट प्लेस के रुप्दे डेवलब होती है तो कभी भी मेरे देश में गाउं गरीम नहीं रह सकता है और पंडित दिनदाल पाइता है जीने जो अंत्यों-दय का सपना देखा था उस सपने को हम पूरा कर सकते हैं आज नाना जी देश्मुक की जन्व सताविज दिर्मित बारत सरकार की तरफ से एक पोस्टल स्टैम का भी लोकारपन हुआ है मुझे भी स्वास है जब भी ये दाग इस पोस्टल स्टैम के साथ लोगों के हाँ पहुँचेगी नाना जी के प्रती एक स्वाभाई की उत्सुत्वा जगेगी कैसे कैसे महापुरुस सिर्फ बेश के लिए जीना यही जिनका मकसद रहा गाउं के जीवन में बढ़लाव लाना इसी के लिए खुद जाकर के प्रयोक करना और देश के सभी रास्पती नाना जी ने जब से गाउं का शुरू किया उसके बाद जो भी रास्पती आये वो हमेशा नाना जी के इस काम से जुड़े रहे नाना जी के काम को सरहते रहे नाना जी के प्रोजेक्ट देखने के लिए खुद जाया करते थे और ये काम नाना जी के कौशल्य की विशेशता थी आज नाना जी की जन्वसक्ति के निमित थी हिंदुस्तान भर के ग्रामिट जीवन के लोग आये हैं बारत सरकार के सभी समंदित विभाग जुड़े हैं और ग्रामिट जीवन में बढ़लाव लाने का एक संकल्प लेकर के हम चले हैं मुझे विश्वास है कि 2022 आजाजी के 75 साल हर गाउं वो भी एक संकल्प करें हर गाउं वासी वो भी एक संकल्प करें कि 2022 तर मैं मेरे गाउं को ये दूँगा और मेरा गाउं हम मिल करके हम देश को ये देंगे अगर इस संकल पर ले करके चलेंगे मुझे भी स्वास है हम ग्राम हो देके जिस सपनों को ले करके चले हैं उसको पूरा करने में सफल होंगे मैं फिर एक बार आप से आगरा करूँगा यहां जो प्रदर्शनी लगी है मैं अभी देखने गया था जो आए हैं उनको भी कहने के लिए उनके पाँद बहुत सारी बाते हैं सफलता के साथ की हुए अनुभवों का वहां निचोड है मैं भी मन करता था बार बार ठहर जाता था देखने की समझने की कोशिस करता था मन को आनन्द होता था कि गाउं गाउं किसे किसे प्रयोग हो रहे हर राज्यों में कैसे कैसे नए नए प्रकार के इनिशेटिव लिए गए हैं गाउं में भी टेकनलोजी ने कैसी अपनी जगा बनाई हैं ये सारी चीजे मैं देख करके मन को बड़ी प्रसनता हुई मेरा आप से आगरह है आप कितने ही व्यस्त क्यों न हो कितनी ही जल्दी जाने की क्यों न हो इस प्रदर्शन की हर चीज को बारीकाई से देखिए आपके गाउं में उसमें से क्या लागू हो सकता है उसका जड़ा कागज पे लिख के रखिए किसका संपर करना वो भी नोट कर लीजिए और उसमें से कौन सी चीजे आपके गाउं के लिए अनुपूल है उसको आप अपने गाउं में जाकर कैसे लागू कर सकते आगिर कर जब कोई चीज को देखते हैं तो उसकी ताकत का परीचे जादा होता है और इसलिए मैं आगरह करूँगा कि आप सभी से दो चार घंटे भी इस प्रदर्शनी में जरूर लगाईए हर चीज को देखिए और अच्छी चीजों को अपने गाउं में ले करके जाईए मैं फिर एक बार नाना जी को प्रणाम करता हूँ बाबु जैप्रकाश जी को नमन करता हूँ और सभी गाउं से आए हुए मेरे जागरुत नागरिक भाईयों बहनों को प्रणाम करता हूँ और आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कोठी कोठी धन्यवाद माने निये बहुत बहुत धन्यवाद आपके संबोधन और प्रेरिणा के लिए अब हमारा निवेदन है ग्रामिन विकास राज्य मंद्री श्री राम क्रिपाली आदव से की क्रिपया आभार प्रकट करें आज के इस कारकरम के मुक्ती थी देश के सबासो करोर लोगों के आसा के कीरन जननायक माननिये प्रधान मंत्री स्री निरन नूदी जी माननिये मंत्री ग्रामिन विकास स्री निरन सिंग तोमर जी माननिये मंत्री क्रिसी आदवनिये स्री राधा मोहन सिंग जी माननिये मंत्री स्री प्रसत्तम रुपाला जी आदर्णिये शरी बिरंजी सिंग्जी देश के विभिन भागों से आए हुए ग्रामिनी विकास में काम करने वाले रुची रखने वाले और गाउं के बिभिन पंचैतों से हुए जन्पर्धिनी गन भाईयों बैनों सम्मानित अधिकारी गन आज महान समास से भी आधुनिक भारत में गाउं को समगर विकास की परिकलपना करने वाले नाना जी देशमुक का जन दीन है जिसको हम जन सतादिर समरोह के रोप में समर्पित करने का काम क्या है साथ ही लोक नायक जैप्रकास जी जिन्होंने पूरा जीवन देश के लिए समर्पित करने का काम क्या है उनकी भी आज जैनती है इन दोनों महापुर्सों की जैनती के आउसर पर हम अपने तरफ से अपने विवाग के तरफ से सद्धा की सुमन रपित करते हैं और खास दोर पर इस काचकरम में आकर के हम सब लोगों का हौसला उमंग भरने का मानने पृधान मंती जी मार्ट दसन देने का काम क्या है हम अपने विवाग के तरफ से अपने तरफ से अपने मंती जी के तरफ से आपका हार्दी के विन्नन और स्वागत करते हैं साथी साथ आपका अभार भी व्यक्त करते हैं कि हम सब लोगों का देश वासियों का आपने मार्ट दसन करने का काम क्या है मानने पृधान मंती जी मैं आज की सौसर पर आपको विश्वाज दरना चाहता हूँ आपकी नू इंडिया की परिकल्पना जो आपने देखा है 2022 तक हम आस्वस्त करना चाहते हैं ग्रामिन विकास मंताले के तरफ से कि निस्ट तोर पर आपके सपनों का नू इंडिया ग्रामिन विकास मंताले के माद़म से जो भिविन योजनाओं को जमीन पर उतारने का काम कर रहा है देने का काम करेगा और इतना मैं कह सकता हूँ कि आपने जो संकर्प लिया है कि 2022 तक हिंडुस्तान का कोई गरीब जिसका आपना पका मकान न हो और देने का ग्रामिन विकास मंताले आपके माद़म से अजन में करने का काम कर रहा है यही नहीं आपने यहीं हम सब लोगों की ड्यूटी देने का काम क्या है जिसक ड्यूटी को पूरा मंत्रा ले जोर सोर से कर रहा है पूरा 2019 तक आप चाहते हैं कि हिंदुस्तान का हर पात्र बसावट प्रधान मंत्री ग्रामिन सर की ओजना से जोरने का काम किया जाए मैं आपको यह भी आज के दिन आस्वस करना चाहता हूं कि वो भी जूर कर रहने का काम करेगा आपकी पीरा है बेदना है आप पंडिदीन दियाल जी के सपनों को साकार करना चाहते हैं लोक नायक जप्रकार जी नाना जी देशमुक का सपनों का साकार करना चाहते हैं आपकी बेचेनी और पीरा रहती है कि गाउं की गरीवी कैसे दूर हो गाउं की उनत्ति कैसे हो आपके माजने देशन में निस्जित तोर पर ग्रामिन विकास मंत्राले उन सपनों को पूरा करने का काम कर रहा है और निस्जित तोर पर बहुत तेजी से अपने मंत्राले के विभिन कारकरमों के मादनम से जमीन तक गरीबों को जोर करके उनकी बेरोजगारी उनकी गरीबी उनकी आर्थिक सिती को मजबूत करने का काम कर रहा है और उनके जीवन अस्तुर को हुचा करने का काम कर रहा है आजादी के बाद एब पहला मौका है जब आधरने प्रढ़ान मंति जी ने देस में समाज के समाज के आंतिम पंक्ती में बैठने वाला आदमी समाज कांतिम पंक्ति में बैठने माला आदमी भी जब से प्रधान मंत्य बने है वह अपनी छबी आप में देखने का काम करता है यहीं नहीं माने बंतरी जी जो माने प्रधान बंतरी जी जो अनतोदे का मिशन सब्दावली किताबों में हुआ करता था आप जमीन पर उतारने का काम कर रहे हैं जिसमें हमारा मंत्राले बहुत ही सहयोग करने का काम कर रहा है आज पहली बार देश का प्रधान मंत्री समाजिक नया को जमीन पर उतारने का काम सिर्फ नहीं किया है बलके आर्थिक ससक्तिकरण के लिए योजना बनाने का काम क्या है यानि सोशल जस्टिस बिद्ध एकनॉमिक इंपारोमेंट के आधार पर काम करने का काम कर रहा है पधान मंत्री जी मैं पुना हाथ को आस्वस करना चाहता हूं कि निश्ट तौर पर ग्रामिन विकास मंताले पूरी मांदारी और निश्टा के साथ आपके मांग निशन में और जिस तरह का सहयोग मानने प्रधान मंतिजी ग्रामिन विकास मंताले को विकास की उजणाओं में पूरा करने के लिए दितनी धर्रासी दी जा रही है निश् 22 में निसीत तोर पे एक नया भारत के निर्मान का जो सपना देखा है हम सब लोग मुलकर उसको पूरा करने का काम करेंगे अंत में आय हुए तमाम मंत्रिगन का आदरने जो हमारे सम्मानित गौंग के बिविन देश के बिविन हिस्सों से आय हुए लगवाग अठाइस राज आभार वक्त करना चाहते हैं अपने अधिकारियों के परती दिविन छेत्रों में काम करने वाले व्यक्तियों के परती आभार वक्त करते हुए और सभी लोगों को एक बार प्रणाम करते हुए नाना जी देश्मुक जी और जैप्रकास जी के चर्णों में पुना एक बार स सौगात गाम वालों को देने के लिए इस देश को देने के लिए भारत माता के गामों को विकास की वर्षा से सीचने के लिए आपका हार्दीग धन्यवार महान विभूती नानाजी देश मुख रथा लोक नायक जैप्रकाश नारायन के विचारों के समन्वे से जनहित और सर् ग्रामीन आजीविका, कौशल विकास, प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंदन, जल संरक्षन, क्रिशी नवीनी कारण एवं टेक्नोलोजी, गाउं की शिक्षा, गाउं की स्वच्चता, संपून रूप से गाउं उत्थान का संकल्प भारत निलिया है और माननी अप्रधान मंत्री के नेत्रितिव में हम इस संकल्प की सिध्धी के लिए कार्य करेंगे नमस्कार, जय हिंद